Welcome to my YouTube channel science tech. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मीठे स्वाद वाली मिर्च किस देश में उगाई जाती है, जर्मनी, इटली, जापान या भारत। मीन्स मीठा स्वाद वाली मिर्च को कौन सी कंट्री में पाई जाती है, तो इसका क्या आंसर होगा कमेंट करके बताना है। मिर्च जो होता है सोलेनेसी कुल का पौधा होता है और इसका बॉटनिकल नेम होता है कैप्सिकम एनम होता है। मिर्च जो होता है स्वाद में तीखा होता है, मिर्च में तीखापन पाया जाता है और ये तेज स्वाद का होता है जो हमारी जीभ को या जबान को जला देता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि मिर्च मीठी भी होती है? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं फिरोजपुर की हरी मिर्च जो मीठे स्वाद की होती है। इसकी मिठास कुछ खास होती है, इसलिए यह विदेशों में भी पहुंच चुकी है। इसका व्यापारिक नाम है इंदिरा मिर्च। इंदिरा मिर्च की खेती फिरोजपुर, फाजिल्का व आसपास के सीमावर्ती क्षेत्रों में होती है। ये इंडिया का मैप है, इसमें ये पंजाब को शो किया गया है। पंजाब एक स्टेट है और इसमें पंजाब के ये लेफ्ट साइड में फिरोजपुर और फाजिल्का है। तो यहाँ पे इस मिर्च की खेती की जाती है, इंदिरा मिर्च की। हालांकि इस मिर्च का जो मार्केट होता है, मार्केट पे राज जो होता है 15 मार्च से लेकर अप्रैल तक ही रहता है। इसके बाद नई किस्म की मिर्च आ जाती है, C H twenty seven, C H one और सी एच थ्री किस्म की मिर्च मार्केट में आ जाती है। तो ये मार्च से अप्रैल महीने में भी यह मार्केट में बनी रहती है। इसके बाद सी एच वन और सी एच ट्वेंटी सेवन और सी एच थ्री किस्म की मिर्च जो होती है मार्केट में आ जाती है। इस मिर्च की खेती लगभग ढाई या तीन महीने की होती है। मीन्स इस मिर्च की खेती में लगभग ढाई या तीन महीना लगता है और जितना ज़्यादा मुनाफा होगा उतना किसी और फसल में नहीं होती है। इसलिए यह मिर्च को बड़ी पैमाने पे उगाया जाता है क्योंकि इसका मुनाफा बहुत ज़्यादा होता है। इंदिरा मिर्च को जनवरी माह में बोया जाता है और इसको, इसके पौधे को करीब ढाई माह बाद फल आने लगते हैं। इस दौरान मार्केट में हरी मिर्च कम हो जाती है। यही वजह है कि इस सब्जी की खेती की टेक्निक सीख चुके इसके सीमावर्ती इलाके के किसानों ने इंदिरा मिर्च को अपनाने में कोई कसर नहीं छोड़ा है। लोगों की जबान सर चढ़ के बोल रहा है। हालांकि इसकी पैदावार काफ़ी होती है, लगभग साठ हज़ार से एक लाख रुपए तक की प्रति एकड़ मिर्च की पैदावार हो जाती है। इसकी ग्रोथ जो होती है, इसकी ग्रोथ टाइम में मौसम भी उस समय काफ़ी अच्छा होता है, जिससे इसकी पैदावार काफ़ी अच्छी हो जाती है। मीन्स साठ हज़ार से एक लाख रुपए तक प्रति एकड़ मिर्च की पैदावार हो जाती है। तो ये मिर्च जो होती है मुनाफे के लिए काफ़ी अच्छी है।
पीएयू विभाग के विशेषज्ञ बताते हैं कि इस मिर्च की मिठास और जल्दी पैदावार ही इसकी खासियत होती है। चूँकि फिरोजपुर और सीमा से लगे इलाकों में किसानों ने सब्जियों की पैदावार को लेकर अधिक जागरूकता दिखाई है, इसलिए बाजार में जब मिर्च गायब रहती है तो इंदिरा मिर्च उपलब्ध करवाकर वे मोटा मुनाफा कमा रहे, रहे हैं। तो कुल मिलाकर कहने का मतलब ये है कि इस मिर्च को बोने पे इसका टाइमिंग तो कम होती है और इसका मुनाफा ज़्यादा होता है, तो इसलिए इस, इसकी खेती करना ज़्यादा बेनिफिट रहता है। अगर हमारा कंटेंट आपको पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और साथ ही साथ इस टाइप की और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you.